ओके गाइस, तो अब हम आ गए हमारे लैपटॉप स्क्रीन में और यहाँ पर इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि a2hosting से अगर आप Hosting लेना चाहते हो तो इसका डिस्काउंट लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, तो अगर आप वहां से जाके परचेस करोगे तो आपको यहाँ पे डिस्काउंट मिलेगा। चलो अब यहाँ पे मेन बात करते हैं कि a2hosting के बारे में हम इस वीडियो में क्या-क्या बात करने वाले हैं। गाइस, एक तो हम बात करेंगे a2hosting की जो खास बात है उन चीजों के बारे में बात करेंगे। a2hosting में अगर कोई कमी है तो उस चीज के बारे में बात करेंगे, ठीक है। ओवरऑल रिव्यू के बारे में बात करेंगे यहाँ पर, ठीक है। और इसके अलावा कौन सा प्लान लेना चाहिए, कितने टाइम के लिए लेना चाहिए, इन सब चीजों पे कंप्लीट बात करें। और इसके अलावा आपका कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, उस पर एक सेपरेट वीडियो बना दिया जाएगा, ठीक है गाइस। तो चलिए शुरू करते हैं। अब वो डाउट आप चाहो तो वर्डप्रेस के किसी भी टॉपिक पे पूछ सकते हो, ओके। चलो अब डिस्काउंट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्टली जाके वहां से परचेस कर सकते हैं, लेकिन एक बार इस वीडियो को देख लेना, ठीक है। मैं ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आधे लोग तो ऐसे होंगे डिस्काउंट लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली परचेस करने का देख लें, कौन सा प्लान परचेस करना है, कितने टाइम के लिए परचेस करना है, ये सब चीज भी जानना जरूरी है। चलो अब सबसे पहले बात करते हैं कि यहाँ पर हमें कौन-कौन सर्विसेज मिलते हैं। अब गाइस अगर आप देखोगे तो a2hosting आपको हर तरह की Hosting देता है और जो नाम यहाँ पर लिखा हुआ है Hosting का वही एग्जैक्टली Hosting आपको यहाँ पे मिलने वाली है, ठीक है। अब सबसे पहले शेयर्ड Hosting है, डेफिनेटली जहां से हर कोई, हर एक बिगिनर जहां से शुरू करता है, जहां से मैंने भी शुरू किया है, वो शेयर्ड Hosting है। वीपीएस Hosting, ये मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि अगर आपको एक वेबसाइट होस्ट करना है तो आप वीपीएस ले लो, है ना, इसका पर्पस टोटली अलग है। अगर आपको एक वर्चुअल प्राइवेट सर्वर चाहिए आपके हर चीजों को स्टोर करने के लिए, तो ऐसी चीजों में आप वीपीएस का ले सकते हो। डेडिकेटेड Hosting बहुत कम लोग लेते हैं, ठीक है, क्योंकि ये सबसे एक्सपेंसिव होता है, तो इसीलिए बहुत ज्यादा कम लोग लेते हैं। और इसका भी वही चीज है कि आप अगर हर चीज आपको एकदम डेडिकेटेडली चाहिए तो आप इसका यूज कर सकते हो। रीसेलर Hosting है, अगर आपको अपना बिजनेस स्टार्ट करना है, मतलब इनकेस अगर आप एक डेवलपर है, अपने क्लाइंट्स के लिए बाहर से Hosting ले लेते हो, आप बस अपना एक रीसेलर लेके रख लोगे, फिर जितना चाहे उतने क्लाइंट्स में आप इसे बांट सकते हो, ठीक है, ये भी एक अच्छा ऑप्शन रहता है। या फिर मान लो कि अगर आपको अपना खुद का Hosting कंपनी स्टार्ट करना है तो उस केस में भी आप रीसेलर के साथ स्टार्ट कर सकते हो। Email hosting, C panel hosting, turbo hosting, ये सारे अलग अलग नाम से हैं। खास जो मेन चीजें हैं वो यही चार थी। अब WordPress Hosting है, मैनेज WordPress Hosting है, वूकॉमर्स Hosting है और A2 optimise plugin करके एक अलग ऑप्शन रहता है। हालांकि हमारे लिए जो मेन चीजें हैं वो ये तीनों है, WordPress Hosting, manage WordPress Hosting और वूकॉमर्स Hosting. डन। अब a2hosting की सबसे खास बात करते हैं। सबसे पहले देखो गाइस, यहां पर आप जो कुछ भी पे करोगे ना a2hosting में, वो वैल्यू फॉर मनी रहने वाला है। ये a2hosting की गारंटी देती है। आप जितना इनको पे करते हो उस लेवल का सपोर्ट, उस लेवल के फीचर्स आपको यहां पर मिलते हैं। ऐसी कोई कंपनी नहीं है मार्केट में जो आपको आठ जीबी रैम या सोलह जीबी रैम देंगे इस प्राइस पर। हाँ, महीने के अगर पच्चीस तीस हजार रुपए अगर आप देते हो तो और भी कंपनीज है जो आपको ये देती है, लेकिन आठ जीबी रैम, सोलह जीबी तक का रैम एक Hosting में मिलना, वो भी इस प्राइस रेंज पर इम्पॉसिबल है, ठीक है। तो ये चीज प्रोवाइड करने वाली सिर्फ एक ही एक कंपनी है a2hosting। और इससे भी अगर एक और इंपॉर्टेंट बात करूं तो गाइज वो ये है कि आपको मान लो एनी पॉइंट ऑफ टाइम अगर आपको लगता है कि नहीं यार आगे मुझे इस बिजनेस को रन नहीं करना, मुझे इस वेबसाइट को रन नहीं करना, या फिर मुझे इस ब्लॉग को रन नहीं करना, अब मुझे अपना ये Hosting भी नहीं रखना है, क्योंकि अगर मैं बिजनेस ही बंद कर रहा हूं तो मुझे Hosting चाहिए नहीं, मुझे रिटर्न करना है, तो at any point of time आप इसे रिटर्न कर सकते हो। लेकिन बस कंडीशन ये अप्लाई होता है कि आपने मान लो कि पांच महीने या छह महीने यूज कर लिया, जब आप इसे रिटर्न करोगे तो आपको छह महीने के ही पैसे वापस मिलेंगे, ठीक है। तो ये एक खास बात है। और कोई भी Hosting आपको एक महीने से ज्यादा या फिर पैंतालीस दिन से ज्यादा रिटर्न का ऑप्शन नहीं देती, बस ये कंपनी आपको देती है, ठीक है। एनी पॉइंट ऑफ टाइम अगर एक साल आप तो मान लो कि तीन साल के लिए लेते हो, एक डेढ़ साल बाद आपको करना होता है तभी आप कर सकते हो, जो बचे हुए जितना टाइम का होगा वो आपको रिटर्न कर दिया जाएगा। तो ये एक अच्छी फैसिलिटी a2hosting वालों ने रखा है जो कि मुझे बहुत ज्यादा पसंद है, ठीक है। ये एक तरह से मतलब ना एक ट्रांसपेरेंसी बना के रखती है कंपनी और कस्टमर के बीच में, है ना, काफी अच्छी बात है ये। चलो अब ये इनकी सबसे अलग बातें हो गई जो a2hosting की सबसे खास बात है जो किसी और में देखने को नहीं मिलती है। ये दो बातें हमेशा याद रखना, a2hosting की ये दो चीजें सबसे खास है, ठीक है। अब बात करते हैं प्लान्स के बारे में। तो गाइस आपके पास यहाँ पे शेयर्ड Hosting प्लान है, WordPress Hosting प्लान है, वीपीएस प्लान है, डेडिकेटेड Hosting प्लान है, ठीक है। हमेशा जब भी आप एक बिगिनर रहते हैं आप शुरू हमेशा शेयर्ड Hosting से करते हैं, ठीक है, क्योंकि जो सबसे अफोर्डेबल प्लान रहते हैं और एक ऐसे प्लान जो आपकी जरूरत की सारी चीजें देते भी है आपको और कोई ज्यादा कमी रहने भी नहीं देते, ठीक है। तो वैसे प्लान है शेयर्ड Hosting। अब यहाँ पर आप देखोगे तो आपको शेयर्ड Hosting प्लान में चार ऑप्शन मिलते हैं, ठीक है। पहला है स्टार्टअप, दूसरा ड्राइव, तीसरा टर्बो बूस्ट और चौथा आपको मिलेगा टर्बो मैक्स, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे इंटरेस्टिंग चीज बता दूं, यहाँ पे जो प्राइसिंग शुरू होती है वो two point nine nine dollar per month से शुरू होती है, ठीक है, जिसको हम ये तो नहीं कह सकते कि बहुत ज्यादा सस्ता है, ठीक है, लेकिन वैल्यू फॉर मनी है, ठीक है। आपको यहाँ पर जितना भी स्टोरेज मिलता है, देखो यहाँ पर क्या है कि a2hosting में आपको रैम, स्टोरेज ये सब कुछ भर भर के मिलेगा और वो भी बिना आई नोट रेस्ट्रिक्शन के, है ना। इसीलिए a2hosting को लोग इतना मानते हैं मार्केट में। इस कंपनी को बहुत ज्यादा लोग नहीं लेते क्योंकि प्राइसिंग काफी ज्यादा रहती है। अगर इसके बड़े बड़े प्लान्स में अगर आप जाओगे तो प्राइसिंग काफी ज्यादा रहेगी। लेकिन अगर हम बात करें इनके स्टार्टअप प्लान, इनका ड्राइव प्लान बहुत ज्यादा बिकता है, बहुत ज्यादा बिकता है, ठीक है। इसके बाद टर्बो बूस्ट और टर्बो मैक्स तक तो खैर ज्यादातर लोग जाते नहीं है, लेकिन टर्बो मैक्स में जाने से बढ़िया मैं आपको कहूंगा कि आप इनका WordPress Hosting ले, वो आपको ज्यादा पावरफुल मिलेगा, ठीक है। क्योंकि टर्बो मैक्स में आप चौदह डॉलर दे रहे हो, आप अगर ग्यारह डॉलर भी दोगे ना जो अपना WordPress Hosting है उसमें, तो वो आपको बेटर परफॉर्मेंस देगा। वो मैं आपको आगे बताऊंगा इस वीडियो में। अभी बात कर लेते हैं स्टार्टअप प्लान में आपको क्या क्या मिलता है। गाइस एक वेबसाइट मिल जाता है आपको जो आप उसे होस्ट कर सकते हो, ठीक है। और आपको क्या रहेगा यहाँ पे की फीचर्स चेक कर लेते हैं। अनलिमिटेड ट्रांसफर, यानी कि सबसे सस्ते वाले प्लान में आपको अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिल रहा है, यानी कि जितना चाहे उतना ट्रैफिक हैंडल कर सकते हैं। Unlimited email accounts, twenty four into seven support आपको यहाँ पे मिलता है, ठीक है। और यहाँ पर आपको इजी सी पैनल मिलता है, ठीक है, 99.9% अपटाइम मिलता है, Free SSL सर्टिफिकेट मिलता है, फ्री वेबसाइट बिल्डर मिलता है, वेबसाइट स्टेजिंग मिल जाता है, और choice of data centre location, आप जिसको जो, जो कोई भी आपको डाटा सेंटर लेना है आप वो ले सकते हो, ठीक है, ये भी आप कर सकते हो यहाँ पे। चलो अब ये सारी बातें हो गई। अब आप देख ले, अपन देख लेते हैं कि यहाँ पर ये सारी चीजें यहाँ पे लिखी हुई है, जो कुछ भी यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ था वो सारी चीजें आपको यहाँ पर भी मिल जाती है, ठीक है। अब चलो तो और डिटेल में बात करते हैं। अब यहाँ पे आपको पर मंथ 2.99 डॉलर देना। अब यहाँ पे आपको मिला सौ जीबी का एसएसडी स्टोरेज। मैंने आपको कहा था कोई आईनोड रेस्ट्रिक्शन नहीं लगेगा, ठीक है। Free and easy site migration मिलता है, यानी कि अगर आप कोई दूसरा Hosting यूज कर रहे हो और आपको a2hosting में शिफ्ट होना है तो कंपनी आपको शिफ्ट करके देगी, वो भी बिल्कुल फ्री में, बिना कोई मिस्टेक हुए आप इसे शिफ्ट कर सकते हो, ठीक है। आप अगर, आपको अगर आता है तो, तो बहुत अच्छी बात है, अगर लेकिन मान लो कि अगर आपको नहीं आता है माइग्रेट करना तो कंपनी आपको माइग्रेट करके देगी, वो भी आपसे कोई चार्ज लिए बिना, ठीक है। अब दूसरा प्लान अगर देखें तो दूसरा प्लान कंपैरेटिवली थोड़ा और बेटर है, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर आपको अनलिमिटेड वेबसाइट आप होस्ट कर सकते हो, मतलब जितना चाहे उतना वेबसाइट आप यहाँ पे होस्ट कर सकते हो। अनलिमिटेड एसएसडी स्टोरेज आपको यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। माइग्रेशन आपको मिलता ही मिलता है, free and easy site migration, free automatic backups मिल जाता है, ठीक है। फ्री डोमेन मिलता है, मंथली मनी बैक गारंटी मिलता है। फ्री डोमेन तो आपको पूरे साइट पे हर चीज में मिलेगा, ठीक है। और इसके अलावा आपको की फीचर्स यहाँ पर आप देख सकते हो, ये सारे की फीचर लिखे हुए। ग्रोथ फीचर्स आप देखते हो, unlimited website, two X resources आपको मिलते हैं, अनलिमिटेड डेटाबेस और हर एक चीज यहाँ पर मेंशन की हुई है, ठीक है। और आगे जाओगे तो चीजें आगे और बढ़ती जाएगी। यहाँ पर अनलिमिटेड एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज मिलता है, एसएसडी से भी फास्टेस्ट स्टोरेज रहता है ये, ठीक है। तो अगर आप ये वाला प्लान लेना चाहते हो तो ये भी ले सकते हो, क्योंकि यहाँ पर ज्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, सिर्फ एक डॉलर और ज्यादा देना है आपको, और उसमें आपको क्या मिलेगा, अनलिमिटेड एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज, जो कि एसएसडी स्टोरेज से भी कहीं ज्यादा फास्ट रहता है, ठीक है। एसएसडी स्टोरेज तो अपने आप में बहुत फास्ट है ही है, लेकिन उसके ऊपर से और एक्स्ट्रा फास्ट स्टोरेज आपको एनवीएमई में मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर आपको ट्वेंटी एक्स एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस मिलेगा, ठीक है। और मनी बैक गारंटी वो तो हर, हर किसी में रहता ही है। टर्बो फीचर्स भी आपको मिलेंगे, twenty x faster page loads मिलेगा, हाई हायर एसईओ रैंक्स मिलेगा, एसईओ टूल्स मिलेंगे, एनवीएमई ड्राइव वगैरह यहाँ पे है, और nine x more traffic handle कर सकता है। अब गाइस देखो यहाँ पे क्या है, आप देख सकते हो handle up to nine x more traffic लिखा हुआ आ रहा है। इसका मतलब क्या है, इसको समझने की बात है। देखो जैसे जैसे प्लान्स बढ़ते जाते हैं तब क्या होता है, रैम बढ़ेगा, कोर सीपीयू बढ़ेगा, तो रियल टाइम ट्रैफिक को हैंडल करने की बात हो रही है यहाँ पर, नाइन एक्स मोर ट्रैफिक। बाकी अनलिमिटेड बैंडविड्थ तो सब में है, जितना मंथली चाहे मंथली ट्रैफिक कितना भी आ जाए हैंडल करेगा, लेकिन same time real time traffic को हैंडल करने की जो पावर है वो रैम और कोर सीपीयू के हाथ में होती है। तो जितना बड़ा बड़ा प्लान आप लेते जाओगे उतना ज्यादा आपका रैम बढ़ता जाएगा, उतना कोर सीपीयू बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो पहले वाले प्लान में आपको वन जीबी रैम मिलता है, दूसरे प्लान में टू जीबी, तीसरे प्लान में आपको थ्री जीबी और चौथे प्लान में आपको फोर जीबी रैम यहाँ पे देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये चीज हो गई। अब गाइज आगे बढ़ते हैं, ये तो थे शेयर्ड Hosting के प्राइसेस, ठीक है। अब आप देख सकते हो a 12 month plan and will review at the regular rate at the end of the introductory term. मतलब रेगुलर रेट का मतलब यह है कि आप जिस भी प्राइस में यहाँ पे लेते हो वो नॉर्मली क्या होता है कि डबल हो जाता है हर Hosting के केस में। लेकिन अगर आप यहाँ पर हमारे लिंक के थ्रू अगर आप लेते हो तो आपको जो रेगुलर रेट है, मतलब जो भी रेट आपको यहाँ पे लिखी हुई है, इसी रेट में आपका रिन्यूअल हो जाएगा। ठीक है, बस ये फायदा आपको हमारे लिंक के थ्रू मिलता है और आपको जो डिस्काउंट मिलना होगा वो तो आपको वैसे ही मिल जाएगा। ठीक है, हर एक प्लान पर अलग डिस्काउंट अप्लाई होता है। सबसे कम डिस्काउंट आपको 50% मिलता है, वो सबसे बड़े वाले प्लान में मिलता है, और सबसे ज्यादा डिस्काउंट आपको मिलेगा 76%, वो आपको फर्स्ट प्लान में मिलेगा। तो आप लिंक पे क्लिक करके आना तो आपको ये चीजें जो है डायरेक्टली अप्लाई हो जाएगी। और अगर आप हमारे लिंक के थ्रू क्लिक करके डायरेक्टली परचेस करते हैं तो आपको रिन्यूअल के टाइम पर भी यही अमाउंट देना पड़ेगा। ठीक है, तो ये और बेनिफिट आपको मिल जाता है। अब चलो चलते हैं WordPress Hosting की तरफ। WordPress Hosting अगर आप देखो ना गाइस, कमाल का है, कमाल का है, है ना, कोई मुकाबला ही नहीं है इस चीज का। देखो आप सबसे इंटरेस्टिंग, सबसे सस्ता वाला प्लान देख लो आप, ग्यारह डॉलर का है, चार जीबी रैम मिल रहा है आपको। शेयर्ड Hosting में सबसे महंगा प्लान चौदह जीबी डॉलर, चौदह डॉलर का था, जिसके अंदर आपको चार जीबी मिल रहा था। यहाँ पर आपको ग्यारह डॉलर में चार जीबी, इसलिए मैंने कहा कि उसका सबसे महंगा वाला प्लान लेने से अच्छा है WordPress Hosting सबसे सस्ता वाला प्लान ले लो। हाँ, बस यही दिक्कत है कि यहाँ पर आपको एक ही वेबसाइट होस्ट कर पाओगे, बाकी स्टोरेज तो एनवीएमई आपको मिल ही जाता है। यहाँ पर सबसे सस्ते वाले प्लान में भी आपको यहाँ पे एनवीएमई एसएसडी मिलता है, है ना। और उसके बाद आता है नेक्स्ट प्लान, जो कि मेरा फेवरेट है, क्योंकि मुझे अनलिमिटेड वेबसाइट्स तो नहीं चाहिए, इस मामले में कोई डाउट नहीं है मुझे। अब पांच वेबसाइट्स भी मुझे शायद बहुत रेयर केसेस में चाहिए होते हैं, ठीक है, लेकिन हाँ दो या तीन वेबसाइट्स तो होस्ट करता हूं मैं, तो उस केस में क्या रहता है तो यहाँ पे पांच वेबसाइट्स का जो है ऑप्शन हमें मिल जाता है। दो सौ पचास जीबी का एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज मिलता है और चार जीबी रैम भी मिल जाता है यहाँ पे, और बाकी सारे फीचर्स जो है हमें यहाँ पर मिल जाते हैं। ठीक है, अब आराम से देखते हैं SEO tools, staging, cloning environment, सब कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा। ठीक है, तो ये मेरे हिसाब से सबसे बढ़िया प्लान है पूरे a2hosting में, सबसे बढ़िया जो प्लान मुझे लगता है ना। अब देखो महंगे प्लान ढूंढोगे तो बहुत है यहाँ पर। अगर नेक्स्ट प्लान अगर आप देखो ना, आठ जीबी रैम है यहाँ पर, यहाँ पे सोलह जीबी रैम है, तगड़े तगड़े प्लान इसमें बहुत है। लेकिन और ऐसे प्लान आपको कहीं और नहीं मिलेंगे, किसी भी Hosting कंपनी आपको सोलह जीबी रैम नहीं देती है, चाहे आप ई वू कॉमर्स ले लो उनका, चाहे कुछ भी ले लो, सोलह जीबी रैम आपको कहीं नहीं मिलने वाला है। तो उस लेवल का कमाल का परफॉर्मेंस आपको सिर्फ और सिर्फ a2hosting में देखने को मिलता है। ठीक है, लेकिन प्राइस भी आपको इकतालीस डॉलर पर मंथ देना पड़ रहा है, तो काफी एक बड़ा अमाउंट रहता है। लेकिन अगर आप ई कॉमर्स बिजनेस कर रहे हो ना, तो आपके लिए ये अमाउंट कोई बड़ी बात नहीं है। आप एक प्रोडक्ट बेचोगे ना तब भी आपका ये पैसा पूरा आ जाएगा। हर महीने आप एक भी प्रोडक्ट बेचोगे ना तो आपको Hosting का खर्चा तो यूं ही निकल जाएगा। ठीक है, और एक प्रोडक्ट बेचने के लिए तो कोई बिजनेस करता नहीं है, महीने कम से कम सौ डेढ़ सौ प्रोडक्ट बिकते हैं। ठीक है, तो उस हिसाब से आपके लिए ये अमाउंट कुछ भी नहीं है। हाँ, ये सारे Hosting उनके लिए जो शायद ब्लॉग रन करते हैं या फिर बिजनेस वेबसाइट रन करते हैं। वू कॉमर्स एक टोटली अलग चीज है। वू कॉमर्स के लिए Hosting वही लोग लेते हैं जो एक्चुअल में वू कॉमर्स बिजनेस करते हैं और एक बहुत मोटा पैसा कमाते हैं। ठीक है, उन लोगों के लिए है ये प्लान, तो उनको, उनके लिए तो ये बहुत सस्ती चीज है।
हाँ, बस वो चीज है। देखो सबका अपना अपना देखने का एक नजरिया होता है, ठीक है, सबका अपना अपना एक पोजीशन होता है, एक बैकग्राउंड होता है, जिसके वजह से सबका ये प्लान अगर मैं अगर देखूं तो एक बिगिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखूं तो काफी महंगा लगता है। फोर्टी वन डॉलर किसे कहते हैं, लगभग आज के डेट में हम देखें तो मान के चलो पचास डॉलर के हिसाब से अगर आप इसको देखते हैं तो लगभग चार चार हजार रुपए का हुआ ये, ठीक है। तो उस हिसाब से सात सौ रुपए कम कर लेते हैं उसमें से, तो तीन हजार तीन सौ रुपए का ये प्लान रहता है ये, ठीक है। तीन हजार तीन सौ रुपए कुछ इस प्लान के हमें देने पड़ते हैं हर महीने। तो ये पूरे साल का अगर आप निकाल लें तो बारह इंटू तीन, ठीक है, लगभग लगभग आपको यहाँ पे आ, कुछ छत्तीस हजार रुपए देने पड़ेंगे पूरे साल के, जो कि एक बहुत ही बड़ा अमाउंट निकल कर आता है अगर Hosting की बात करें तो। लेकिन छत्तीस हजार रुपए कुछ भी नहीं होते एक ई कॉमर्स बिजनेस करने वाले के लिए, ठीक है। बस वो है, वो पॉइंट ऑफ व्यू है। बिगिनर्स पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा है, लेकिन ई कॉमर्स पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ भी नहीं है ये अमाउंट। तो आप वो चीज देख सकते हो। अब बता देता हूँ कौन सा प्लान लेना है गाइस। देखो सीधी सी बात है, WordPress Hosting अगर आप लेते हो तो जंप वाला प्लान ले लो, और शेयर्ड Hosting लेते हो तो आपको जो दूसरा प्लान है वो वाला आपको लेना है, ठीक है। सीधा सीधा कॉन्सेप्ट है, कोई भी इसमें डाउट रखने की जरूरत नहीं है। ये वाला जो प्लान है ये बेस्ट प्लान है अगर आप शेयर्ड Hosting लेते हो तो। और अगर आप WordPress Hosting लेते हो तो मैंने आपको बता दिया उसमें भी सेकंड वाला जो प्लान है वो बेस्ट रहने वाला है। बाकी तो गाइस बहुत सारे ऑप्शन है यहाँ पर Hosting लेने के लिए, ब्लॉग Hosting है, नॉन प्रॉफिट वेब Hosting, ऐसे बहुत सारे सोल्यूशन आप आराम से बैठ के देख सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। लेकिन जो बेस्ट प्लान है मैंने आपको बता दिया। अब कितने टाइम के लिए लेना है तो गाइस सीधी सीधी बात है, हम इस पर क्लिक करेंगे और हम चेक कर लेंगे कि टाइम। देखो यहाँ पे हमें कोई भी डोमेन अगर आपको लेना है, register a new domain click कर लेते हैं, तो कुछ भी डोमेन यहाँ पे एंटर कर देंगे, चेक अवेलेबिलिटी कर लेते हैं और अवेलेबल है कि नहीं है, अवेलेबल है, ठीक है। और कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे हम यहाँ पे, ओके डन। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये हमारी Hosting है। आपको इंडिया का चाहिए या यूएस का चाहिए, तो हमने इंडिया का हम सेलेक्ट कर लेंगे। ये हमारा करेंसी रुपीज में हो जाएगी पांच हजार नौ सौ रुपए, ठीक है। अब आपको ट्वेल्व मंथ चाहिए, थर्टी सिक्स मंथ चाहिए, कि हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन है हमारे पास ट्वेल्व मंथ। कभी भी गलती से भी ये मत ले लेना वन मंथ का, ठीक है, क्योंकि हर महीने हजार रुपए बारह हजार रुपए लग जाते हैं पूरे साल के। यहाँ पर अगर आप बारह महीने का लेते हो तो आपको सिर्फ बारह महीने के पांच हजार नौ सौ देने पड़ेंगे। अगर आप पर मंथ लिया आपने तो बारह हजार रुपए देने पड़ जाएंगे, तो बहुत ज्यादा है। तो मेरे हिसाब से जो सबसे बढ़िया प्लान यहाँ पे रहने वाला है, या तो आप बारह महीने का लो या फिर आप छत्तीस महीने का लो। चौबीस महीने का भी आपको नहीं लेना है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर पर मंथ आपसे छह सौ तिरसठ रुपए लिए जाते हैं और बारह महीने के फोर नाइनटी सेवन और छत्तीस महीने के भी आपसे फोर नाइनटी सेवन लिए जाते हैं। तो सबसे बढ़िया जो प्लान है, या तो बारह महीने का ले लो या फिर छत्तीस महीने का ले लो, तो ये सबसे बढ़िया ऑप्शन रहेगा, ठीक है। तो मैं हमेशा कहता हूँ कि छत्तीस महीने का लेने में समझदारी है, ठीक है। बाकी रिन्यूअल की प्राइस में तो आपको फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अगर आप इतने टाइम के लिए लेते हो तो यहाँ पर आपका जो कॉस्टिंग रहती है सत्रह हजार आठ सौ तिरानवे रुपए में आपके तीन साल का खर्चा निकल जाएगा, ठीक है। और अगर आप वो इकतालीस डॉलर वाला देते तो एक साल के छत्तीस हजार रुपए लग रहे हैं, और यहाँ पे तीन साल के लिए सत्रह हजार रुपए लग रहे हैं। तो मेरे हिसाब से ये वाला प्लान बेस्ट है, ठीक है। और इसके अलावा आप अगर रैपिड एसएसएल वगैरह चाहिए तो ले सकते हो, हालांकि ये सब चीजें बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता हूँ गाइस, इसमें चीजों में पैसा खर्च मत करना, ठीक है। एसएसएल आपको वैसे भी मिल जाता है, ठीक है। और ये हो गई चीजें खत्म। अब यहाँ पर आपको पूछ रहा है कि कौन सा आपको सर्वर लेना है, तो सिंगापुर जो कि हमारा एशिया में रहता है, ये आप ले सकते हो। और इसके अलावा वेबसाइट बिल्डर चाहिए, नहीं चाहिए हमको, ऑटो इंस्टॉल एप्लीकेशन चाहिए, नहीं चाहिए, ठीक है। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर आ गए। डीएनएस प्रोटेक्शन चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए हमको यहाँ पे, ठीक है। कंटिन्यू कर लेंगे और ये आपका यहाँ पे हो गया टोटल टैक्स वगैरह जोड़ के, सत्रह हजार के साथ टैक्स वगैरह जोड़ के आप यहाँ पे ये चीज देख सकते हो, ठीक है। तो ये आपका कंप्लीट जो है एक Hosting प्लान रहने वाला है। सारा डिस्काउंट वगैरह सब अप्लाई हो चुका है यहाँ पे। वन टाइम डिस्काउंट तेईस हजार रुपए का यहाँ पर डिस्काउंट अप्लाई हो गया है आपका, ठीक है। आपने लिंक के थ्रू जाके परचेस किया, आपको ये तेईस हजार रुपए का यहाँ पर डिस्काउंट हो जाता है। नॉर्मली तो आपका बनता, अगर आप डायरेक्टली तो नॉर्मली आपको बनता है इकतालीस हजार रुपए, लेकिन यहाँ पर आपके जो बन रहा है वो सिर्फ अठारह हजार रुपए बनता है तीन साल के लिए, ठीक है। तो आप चेकआउट कर सकते हो, इस तरीके से आप जो है ये चीज अप्लाई कर सकते हो। प्रोमो कोड देख सकते हो आप, डायरेक्टली ये अप्लाई हो चुका है। ये वन टाइम प्रोमो कोड है, जब पहली बार आप कर लेते हो तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। रिन्यूअल के टाइम पे आप इसको अप्लाई कर, कर नहीं सकते, और रिन्यूअल के टाइम पे आपको करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपने आज जिस प्राइस में लिया है आपको उसी प्राइस में रिन्यू भी करना है, क्योंकि आपने हमारे लिंक के थ्रू लिया है, ठीक है। ओके गाइस, तो ये थी सारी कहानी a2 hosting की। अब अगर इसमें कोई भी एक चीज अगर मुझे यूं लगता है कि अगर आपको लगता है कि मतलब इसमें कुछ प्रॉब्लम है, तो गाइस प्रॉब्लम सिर्फ और सिर्फ इसके होम पेज पे है कि आपको हर चीज डॉलर में दिखाई देती है। जब आप लास्ट में आते हो तो आप इसे आईएनआर में कन्वर्ट कर सकते हो और इसको पेमेंट भी आप आईएनआर में कर सकते हो, ठीक है। बस यही एक चीज थी जो इसकी कमी थी, जो डॉलर में हमें थोड़ा डरा देता है, बस वही बात है। ओके गाइस, तो उम्मीद है कि आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो आप उससे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप वीडियो पसंद वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि इसी से हमारे आगे आने वाले वीडियोस की भी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।